सबी साथियों को नमस्कार इस वक्त की बड़ी हैरान करने वाली ताजा ख़बर सामनारी है पुलिस कास्टेवल को छाती में गोली मारी गई है जिससे विसकी मोके पर ही जान चले गई है लेलोहान अवस्ता में वो पुलिस को ही मिला है चले क्या है पूरा मामला देंगे इस ख़बर के बारे में आपको शंपून सान करे विस्तार से तरसली बड़ी खबर हर्याना के सोनी पत्ते सामनारी है हर्याना के सोनी पत्त में सोंबार रात करीब बारे बज़े के आसफ़ास हेड कास्टेवल को गोली मारती गई है रूकी गाम के पास उनका सब खून से लटपत हालत में मिला है जानकार एक मताबिक बताए जारा है प्रमो डूटी करने के बाद अपने गाम जसिय जारा था रास्ते में बदमासों ने उसकी चाती में गूली मारी है और उसके पास मोजुद सामान को बदमास लूट कर भाग गए है चलिए क्या है पूरा मामला देंगिश खबर के बारे में आपको ओश शंपूर जानकार विस्तार से दरसल जानकारे के मताबिक पताय चारा है जैसे ही इस गटना की सुसना अमली सुसना पर मोगे पर ही एसी पी सौमबीर और बरोदा थाना चेतर की एसेट चोरमेश चंद्र और साथ में फोरेंसिंग टीम मोगे पर पहुँची है गटना की पूरा जाय चालिया है लेकिन इस बक्त पुलिस को कोई भी सुगराख हाथ में लगा है पुलिस ना ग्याद के खिलाब आई पी सी की धारा तिन सुद्व के साथ साथ अन्ने कई मामलाओं में केस दर्ज कर लिया है और सब को मेडिकल कोलेश खानफूर के लिए रेफर कर दिया है जानकार एक मताविक ये भी बताया जा रहा था रोतक के जसिया गाम के रहने वाले करम वीर ने पुलिस को बताया कि उसका चाचा का लड़का प्रमोद हर्यणा पुलिस में हैड का स्टेबल है उसकी डूटी भी महोना थाने में ही थी रात को वो भैस्वान खुर्द पुल मौके पर पहुंचे हैं और उन्होंने पाया कि प्रमोद का सब रोड किनारे पड़ा है उसकी चाथी में गोली लगई है पुलिस ने बताया है कि प्रमोद रात को करीब 11 बज़े के असपास मोहना थाने की जैसे अगाम जाने के लिए अपनी कार को लेकर निकला था करीब थाने से बारे किलोमेटर दूर इस घटना को अंजाम दिया गया है प्रारमिक जाच रिपोर्ट में सामने रहा है कि इस घटना को अंजाम देकर बदमास फ्रार हो गए हैं और यहां पर कांस्टेबल की कार मोवाईल और पैसे को लूट लिया गया है पुलिस को प्रारमिक जंसन ने भी दिली की सभी वोर्डरों को पूरी तरह सील कर दिया है। सब जगह पुलिश का भारी जबरतस्त फेरा है। आपको बतना चाहिए दिली की सीमा को साबदने में तबदील कर दिया है किशानों की एंट्री पर पूरी तरह रोक लगा दिगई है पंजाब से लेकर दिली तक शड़कों पर किसानों के ऐलान के बाद तनाब देखा जा रहा है पंजाब फरेंद बोर्डर भी शील कर दिया है दिली में 12 मार्च तक के लिए 146 लगा दिगई है यानि कि 12 पूरी तरह दिल्ली में लगी रहेगी सड़कों पर बड़े-बड़े फत्तर रख दी गए हैं जिससे किसानों को आगे बढ़ने से रोका जा सके बेरीकेडिंग के रास्ते पूरी तरह बंद कर दी गए हैं सड़कों पर नुकिली कीले भी लगा दी गई हैं पूरी कोसिस की जारे कि किसी भी हालत में राजधानी का माहूल ना बिगड़ पाए और किसी प्रकार किसानों को दिल्ली से भार ही रोक लिया जाए हाला कि किसानों का जापता पूरी तरह दिल्ली के आसपास पहुंच चुका है जहते हैं आपको पलपल का अबडेट बने रहिए एस ट्व 44 नुच के साथ प्रैक्ष्टरों का एक आपला थे किया आप देखें चालो प्रैक्ष्टरों का एक आप देखें अगे लार याड़ है विट्ट्री साइन बढा रहे है किसान आप इसान जाने आप लिटर आफले चल पड़े हैंश्टरों आप देखें और दृट्टिक आप दो ट्रेक्टों भाई, ट्रेक्टों को काफला देखा है, तो भी ट्रेक्टर है, पूरा काफला